Lord Krishna Naman, Lord Krishna Naman to all of you, my all sweet dear student. प्यारे विद्यार्थियों, हम मेटल और नॉन मेटल चैप्टर के बारे में स्टडी कर रहे हैं और इस वीडियो में स्पेशली हम बात करेंगे फिजिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल के बारे में, यानी कि मेटल के भौतिक गुण कौन से होते हैं। हमेशा आप केमिस्ट्री में दो तरह के गुण पढ़ेंगे, भौतिक गुण और रासायनिक गुण। भौतिक गुण का मतलब है कि बाहर से देखने पर वो कैसा दिखता है, और रासायनिक गुण का मतलब है कि उसकी रासायनिक जो केमिकल कंपोजिशन है, जो रासायनिक संगठन है वो कैसा है, उसके एटम कितनी दूर दूर हैं, है ना, इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, एटॉमिक नंबर क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, ये सब हम बात करेंगे केमिकल प्रॉपर्टी में, ठीक है। तो फिजिकल स्टेट में हम केवल उसके कलर को देखेंगे, बाहर से देखेंगे, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले हम बात करते हैं physical property of metal. All metal show similar physical property, सभी मेटल एक जैसी फिजिकल प्रॉपर्टी दिखाते हैं। There are however a few exception, कुछ एक्सेप्शन होंगे तो उनको हम याद कर लेंगे। जैसे कि फिजिकल स्टेट की बात करें, अंडर नॉर्मल प्रेशर और metal except mercury are solid at room temperature, mercury is liquid at room temperature. जितने भी मेटल हैं हमारे कमरे के तापमान पर 25 से 30 डिग्री के बीच में अगर हम बात करें तो रूम टेम्परेचर पर सभी मेटल हार्ड होते हैं, सॉलिड होते हैं, लेकिन मरकरी रूम टेम्परेचर पर लिक्विड में रहती है। मरकरी बहुत ज़्यादा डेंस है, है ना, इतनी ज़्यादा डेंस है कि आप उसे हथेली पर नहीं ले सकते, वो आपकी हथेली की स्किन को भी काट देगा, बहुत ज़्यादा डेंस है, ठीक है। चलो कलर की बात करें तो most metal except gold and copper are silvery grey in colour, यानी कि गोल्ड और कॉपर ये येलो में रहता है और बाकी के ज़्यादातर कैसे होते हैं, सिल्वरी ग्रे ग्रे कलर के होते हैं। Copper is reddish brown and gold is golden yellow, तो ये रेडिश कॉपर रेडिश ब्राउन का होगा और गोल्ड कैसा होगा, गोल्डन येलो का होगा। चलो कलर का पता चल गया हमें देखने पे। अपीयरेंस कैसा होता है, चमक कैसी होती है, तो ऑल मेटल आर शाइनी, सभी मेटल शाइनी होते हैं। कैसे होते हैं, shiny. The characteristic shiny of metal is called metallic lustre, तो इसे हम कहते हैं धात्विक चमक कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, धात्विक चमक। भाई जो मेटल की चमक है उसे हम धात्विक चमक कहते हैं, धातु तो है ही ना। Thus all metal have metallic lustre, सभी मेटल में अपनी खुद की चमक होती है। Metal can be easily polished, metal को हम आसानी से पॉलिश कर सकते हैं, है ना। चलो अब आप बात करेंगे हम हार्डनेस यानी कठोरता कैसी होती है। तो most metal are hard except sodium and potassium. Sodium और पोटेशियम के अलावा सभी मेटल कैसे होते हैं, हार्ड होते हैं। मैं आपको बता दूं कि सोडियम और पोटेशियम इतने सॉफ्ट होते हैं जैसे गीली मिट्टी होती है, आप इसे चाकू से काट सकते हैं, ठीक है। और बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। रिएक्शन के मामले में मैंने आपको बताया था कि जब मैं रिसर्च कर रहा था एस एन मेडिकल कॉलेज में, तो एक विद्यार्थी ने सोडियम का एक टू या थ्री ग्राम का एक टुकड़ा जो था उसने हाथ पे ले लिया था, और चूँकि सोडियम एयर से बहुत तेज़ी से रिएक्शन करता है तो उसका हाथ हल्का सा जल गया था। सोचिए कितना कोरोसिव नेचर का है, मतलब कितना हाई रिएक्टिव है, है ना। हाथ पे रखने से वो जलने लग गया था, हाथ भी हल्का सा उसका जल गया था। तो ये मैंने मेटल आपसे डिस्कस किया था क्लास में, बताया था कि प्यारे विद्यार्थियों जब भी आपको मेटल के बारे में मैंने बताया था तो मैंने बताया कि सोडियम जो होता है बहुत हाईली रिएक्टिव होता है, है ना। चलो, sodium and potassium metal can be easily cut with knife, आप चाकू से इसे काट सकते हैं। Osmium is hard enough to scratch glass. Osmium इतना हार्ड होता है कि प्यारे विद्यार्थियों आप कांच को काटने में ऑस्मियम की हेल्प ले सकते हैं। आप समझ सकते हैं ना कितना हार्ड होता है, कांच कट जाता है। चलो अब एक एक्टिविटी भी कर देख लेते हैं। एक्टिविटी क्या है? To show that sodium metal is soft whereas other metal are hard. सीधी सी बात है, मैंने आपको पहले ही बताया था। और ये हाईली रिएक्टिव है तो ये टीचर के सामने ही होगी ये एक्टिविटी, ठीक है, बाकी का आप जानते हैं। अब मेटल का एक और जो है फिजिकल प्रॉपर्टी हम डिस्कस करेंगे जिसको कहते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ, यानी कि खिंचाव, एक मेटल में कितना खिंचाव हो सकता है। तो मेटल है वो हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ, इसमें जो है बहुत ज़्यादा हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है। Metal are very good strong, बहुत मजबूत होते हैं। For example iron can bear a lot of stress. Iron जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा प्रेशर, मतलब जो खिंचाव है वो झेल सकता है। That is why it is widely used is constructions of building, bridge, railway lines. तो इन सब में मेटल्स का यूज बड़ी मात्रा में होता है, ठीक है स्टूडेंट। चलो एक और प्रॉपर्टी है मेलिएबिलिटी, है ना, मेलिएबिलिटी के बारे में बात करेंगे। तो मेलिएबल are metal are malleable, जितने भी मेटल होते हैं वो आघात वर्धनीय होते हैं। आघात वर्धनीय, हिंदी बहुत अच्छी है, आघात वर्धनीय होते हैं। This mean the metal can hammered into very thin sheet, आप मेटल को बहुत पतली सीट में कन्वर्ट कर सकते हैं। Silver can be beaten to very thin leaves. You must have seen silver Barack और ऑन बर्फी। बिल्कुल भैया, आपने सिल्वर बर्फी देखी होगी, बर्फी बर्फी ऊपर एक सिल्वर का लेयर चढ़ाया जाता है ना। Aluminium foil is used in the packaging of food material. आपने मॉम जब भी आपकी जो है खाना पैक करती हैं तो सिल्वर की फॉइल में करती हैं, है ना, एल्यूमिनियम फॉइल में करती हैं। डक्टिलिटी, डक्टिलिटी मतलब कि पतले से तार में कन्वर्ट करना। तो मेटल आर डक्टाइल, तन्य, डक्टाइल होते हैं। This mean that metal can be draw into thin wire. Metal को आप पतले से तार में कन्वर्ट कर सकते हो। Silver and golden can be throw into very thin bar wire, हमने पहले वाली वीडियो में आपको बताया भी है, है ना। कंडक्टिविटी, चालकता। Metal are good conductor of heat and electricity. Metal जो है विद्युत और ऊष्मा दोनों के ही अच्छे चालक होते हैं। Silver is the best conductor of electricity. Silver जो है सबसे अच्छा कंडक्टर माना जाता है। Copper is the next best conductor of electricity, और कॉपर भी एक अच्छा दूसरे नंबर पर इलेक्ट्रिसिटी का एक अच्छा कंडक्टर माना जाता है। डेंसिटी की बात करेंगे, घनत्व की बात करेंगे तो सीधी सी बात है, भारी होते हैं तो घनत्व ज़्यादा होगा इनका। तो metal except sodium and potassium have high density, sodium and potassium have much lower density. तो मेटल एक्सेप्ट यानी सोडियम और पोटेशियम को छोड़ के सबकी डेंसिटी बहुत हाई होती है, है ना, सभी भारी होते हैं ना, इसलिए। सोनोरिटी, है ना, मेटल आर सोनोरस, टन घंटा बजाना कभी भी तो देर तक सोनोरिटी छाया जाती है जब भी आप घंटा बजाते हैं, देखा आपने। तो metal when struck hard produce a ringing sound, ringing sound सुना होगा घंटे का साउंड तो, तो आप किसी भी मेटल में बजा के देखो। आ, आपके पास अगर कोई मेटल है तो उसमें आपने ऐसा करना, एक आ, कोई पिन हो या कील हो उसमें मारना तो उसमें टन की आवाज़ आएगी, रिकॉर्ड करना वीडियो में, ठीक है। तो आप ऐसा करना, इसके जितने भी मेरे प्यारे विद्यार्थियों मैंने आपको फिजिकल प्रॉपर्टी बताई हैं, एक एक को आप एक्सपेरिमेंट करके दिखाना, ठीक है। आप कर सकते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों। जैसे सोनोरिटी है, इसमें क्या है, सोनोरस आवाज़ आएगी, है ना, तो ये आप करके दिखा सकते हैं। एक हल्की एक चम्मच ले लेना और हल्की थाली में थाली में हल्का सा टच करना और उसको देखना कैसे टन वाली आवाज़ आती है ना। सोनोरिटी दिखा सकते हो, डेंसिटी दिखा सकते हो, डेंसिटी मतलब डेंस बहुत ज़्यादा भारी, ठीक है। कंडक्टिविटी दिखा सकते हो, कंडक्टिविटी मत दिखाना यार, सही नहीं रहेगा। कंडक्टिविटी दिखाओगे ना कहीं इलेक्ट्रिसिटी में लगा दिया दिक्कत आ जाएगी, चलो छोड़ो। डक्टिलिटी ठीक है, मेलिएबिलिटी ठीक है, ये दिखा सकते हो। टेंसिल स्ट्रेंथ, एक तार को पकड़ के अपने हाथों से खींच के खींचते हुए दिखा सकते हो वीडियो में, है ना। तो ये सब आप कर सकते हो, एक्टिविटी बहुत ज़रूरी है। Thank you.